अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ chicken dum biryani बनाने की रेसिपी। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही आसान रेसिपी है। आप लोगों को बस मेरे बताए हुए तरीके को फॉलो करना है और आपकी भी जो chicken dum biryani की रेसिपी है, इसके लिए हमें अपने Chicken को सबसे पहले मैरिनेट करना है।
वो बहुत टेस्टी बनेगी।
तो यहाँ पे मैंने दो के जी अच्छे से वॉश किया हुआ Chicken लिया है।
तो इसमें हम अपने सारे मैरिनेशंस
को डालेंगे। यहाँ पे मैंने 200 ग्राम्स अच्छे से बीट किया हुआ दही ऐड किया है। उसके बाद हम भर करके एक टेबल स्पून इसमें Ginger paste और दो table spoon garlic paste add करेंगे। उसके बाद मैंने यहाँ पे एक नींबू को अच्छे से निचोड़ करके उसका जूस निकाला है और आधे नींबू को ऐसे स्लाइसेस में काट लिया है मैंने। हमें इसे भी अपने मैरिनेशन में ऐड कर देना है। स्लाइसेस को भी ऐड कर देंगे हम। इसके बाद हम इसमें कुछ अपने पाउडर्ड मसालों को ऐड करेंगे। पाउडर्ड मसालों में मैंने यहाँ पे एक table spoon red chilli powder और दो table spoon Kashmiri red chilli powder लिया है। मैंने दोनों को मिक्स कर लिया है। तीखा आप अपने टेस्ट के हिसाब से ही डालें। मैंने यहाँ पे दो टेबल स्पून धनिया पाउडर और दो टेबल स्पून नमक लिया है। नमक भी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालें। एक टीस्पून सफ़ेद मिर्च और एक टीस्पून मैंने यहाँ पे काली मिर्चों का पाउडर इसमें ऐड कर दिया है। इसके बाद मैंने यहाँ पे कुछ हरे मसालों को लिया। चार से पाँच पीस मैंने यहाँ पे हरी मिर्चें ली हैं। मैंने यहाँ पे धनिए की पत्ती और पुदीने की पत्ती को थोड़ा थोड़ा चॉप कर लिया है। हम इसमें भी अपने मैरिनेशन में डाल देंगे। इसके बाद हम इसमें एक टेबल स्पून जीरा ऐड करेंगे। उसके बाद हम इसमें चार से पाँच पीसेस लौंग के डालेंगे और तीन से चार टुकड़े हमें इसमें दालचीनी के डालने हैं। इसके बाद मैं इसमें वन थर्ड जायफल ऐड कर रही हूँ। जायफल ज़्यादा नहीं डालना है हमें क्योंकि इसकी इसकी जो खुशबू होती है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती है। उसके बाद हम इसमें तीन पीस छोटी इलायची ऐड करेंगे। दो पीस हमें बड़ी इलायची भी ऐड करना है और तीन से चार पीस हम इसमें तेज़ पत्ते भी ऐड करेंगे। इसके बाद हम इसमें टमाटरों को डालेंगे। यहाँ पे मैंने दो पीस बड़े साइज़ के टमाटरों को लेके अच्छे से चॉप कर लिया है। इसके बाद हम इसमें तीन table spoon Shan biryani masala add करेंगे। ये Shan biryani masala online shopping apps पे अवेलेबल है। इसके लिंक को मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, आप चाहें तो वहाँ से चेक कर सकते हैं। इसके बाद हम इसमें एक कप Refine oil ऐड करेंगे। इसके बाद मैंने यहाँ पे पाँच से छः पीस बड़े बड़े प्याज़ों को लेकर के उसे पतले पतले स्लाइसेस में काट लिया था और फ्राई कर लिया था। तो हमें इसे अच्छे से क्रश कर लेना है हाथों से। उसके बाद हम सारे अपने Fried प्याज को भी इसमें डाल देंगे। हम यहाँ पे कम मसालों वाली बिरयानी बना रहे हैं तो हम प्याज भी उसी हिसाब से देंगे। उसके बाद हम सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे अपने हाथों के हेल्प से। आप मसाले और Chicken को हाथों की हेल्प से मिक्स करेंगे तो वो ज़्यादा अच्छे से मैरिनेट होगा।
सारे मसाले इवनली ही मिल जाते हैं हर तरफ। इसके बाद हम अपने मैरिनेटेड Chicken को दो से तीन घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे। प्याज़ों को मैंने जो फ्राई किया था तो मैंने उसमें से थोड़े से प्याज अलग कर लिए। मैंने उसमें पुदीने की पत्ती भी डाल कर रखी है, इसे हम बाद में इस्तेमाल करेंगे। तो चलिए अब हम अपने Chicken को पकाते हैं। यहाँ पे मैंने एक देगची में 200 ml refine oil add किया है। दो घंटे हो चुके हैं तो अब हमारा जो Chicken है वो मैरिनेट हो चुका है। तो अब हम धीरे धीरे अपने Chicken को देगची में ऐड करते जाएंगे। यहाँ पे हमारे गैस का फ्लेम जो रहेगा मीडियम टू लो रहेगा। हमने सारे Chicken को इसमें ऐड कर दिया है। उसके बाद हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है oil के साथ। अब हम अपने Chicken को 10 से 15 मिनट के लिए हाई फ्लेम पे पकाएंगे ढक्कन डाल करके। 10 से 15 मिनट के बाद हम इसे एक बार फिर से खोल करके ढक्कन को और अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब इस पॉइंट पे हम अपने Chicken में दो से तीन टेबलस्पून देसी घी ऐड करेंगे। दो से तीन बार अच्छे से इसे मिक्स कर लें और 10 मिनट के लिए इसे अच्छे से कुक होने दें। हमें इसे तब तक फ्राई करना है जब तक हमारे Chicken का जो पानी है वो सूख करके थोड़ा ना बचे। भुनने के बाद हम अपने Chicken को 10 मिनट के लिए लो फ्लेम पे छोड़ देंगे। हमारा Chicken जब तक रेडी होता है तब तक चलिए हम अपने बिरयानी के चावलों को रेडी कर लेते हैं। यहाँ पे हमने दूसरे देगची में 200 ml refine oil add किया है। इसके बाद मैंने इसमें दो टुकड़े दालचीनी के और दो बड़ी इलायची ऐड किया है। उसके बाद हम यहाँ पे पाँच लौंग और दो छोटी इलायची ऐड करेंगे। इसके बाद हम इसमें चार से पाँच पीस तेज पत्ते ऐड करेंगे। सारे मसालों को हम दो से तीन सेकंड के लिए क्रैकल होने देंगे। इसके बाद मैंने यहाँ पे एक लीटर गर्म पानी ऐड किया है। मैंने पानी पहले से गर्म करके रखा हुआ था जो मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। उसके बाद मैं इसमें दो टेबलस्पून नमक ऐड करूँगी। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से ही ऐड करें, किसी को कम या किसी को ज़्यादा पसंद होता है। उसके बाद मैं इसमें कुछ पुदीने के पत्ते ऐड कर रही हूँ। अब हम ढक्कन डाल करके पानी को पाँच मिनट के लिए बॉईल होने देंगे। मैंने एक के जी बासमती चावलों को बीस मिनट सोख होने के लिए रख दिया था। अब मैं अपने चावलों को इसमें ऐड कर रही हूँ। जो हमारा पानी बॉईल हुआ था अब मैं उसमें सारे चावलों को ऐड कर दूँगी। चावलों को हमें पूरा नहीं पकाना है, हम इसे बीस परसेंट कच्चा ही छोड़ेंगे ताकि जब हम इसे अपने Chicken के साथ पकाएंगे तो ये दम पे अच्छी तरह से पक जाएगा और हमने जो Chicken में मसाले डाले हैं उसका एसेंस और उसका टेस्ट भी इसमें आ जाएगा। देखिए हमारा Chicken भी यहाँ पे रेडी हो चुका है और हमारा चावल भी। अब हम गैस का फ्लेम लो पे रखेंगे और हमारे जो चावल पक चुके हैं उसे हम धीरे धीरे करके Chicken के ऊपर डाल देंगे। चावलों को हम दो लेयर्स में डालेंगे। चावलों को एक लेयर डालने के बाद हम इस पे अपने फ्राई किए हुए ओनियन और मिंट लीफ जो हमने रेडी किया उसे एक लेयर पे हम डाल देंगे, अच्छे से स्प्रिंकल कर देंगे इसके ऊपर। उसके बाद हम दूसरा लेयर भी चढ़ाएंगे चावलों का। चावलों का दूसरा लेयर चढ़ाने के बाद हम फिर से अपने प्याज और पुदीने के मिक्सचर को इसमें ऐड करेंगे। इस प्रोसेस को करते वक्त हम हमारे गैस की फ्लेम को लो पे रखेंगे। अब हम अपने चावलों को दम पे रखेंगे। दम पे रखने के लिए मैंने आटे की थोड़ी सी लोई बना के रखी थी ताकि हमारा जो लिड है वो अच्छे से कवर हो जाए।
आटे की लोई को मैंने देगची के चारों तरफ अच्छे से चिपका दिया है। उसके बाद हम लिड को अच्छी तरह से बंद कर देंगे। आप चाहें तो सिल्वर फॉइल भी यूज़ कर सकते हैं, उससे भी जो स्टीम है वो अंदर ही बना रहेगा। इसके बाद प्रेशर के लिए मैं इस पे हेवी तवा रख रही हूँ। एक मिनट के लिए हम इसे हाई फ्लेम पे पकाएंगे और 20 मिनट के लिए हम इसे लो फ्लेम पे पकाएंगे। 20 से 21 मिनट के बाद हमारी बिरयानी रेडी हो चुकी है। तो आप इसके लिड को बहुत ही केयरफुली खोलिएगा क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा भाप होता है तो आपके मुंह पे या हाथ पे लग सकता है। देखिए हमारी chicken dum biryani रेडी हो चुकी है। ये फुल ऑफ जायका और बहुत ही ज़्यादा खुशबूदार बनी है। आप इसे अपने घरों में ज़रूर से ट्राई करें। अल्लाह हाफिज़।